मज़ा आगया मज़ा आगया मज़ा आगया आज हम लेकर आए आपके सामने एक रियल मोटिवेशन स्टोरी एक लग्की को जिसको की बोले में बहुत प्रव्लम सी जिसी हम अखलाना स्टैमरिंग बोलते हैं कैसे उसने ओवरकम किया और कैसे इसको जॉब मिली तो वीडियो को लास्तित बने रहें और एक बिल्कुल रिल स्टोरी है आपके लाइफ चैनि कर सकती है वीडियो को लास्तित रहो देखें मुझे नाम सालिक हुसैन है मैं बेहार कट्यार जिले का रहने वाला हूँ मुझे मुझे बच्पन पे ही इस टैंडी की ठिकायर है मेरा नाम सालिक हुसैन है और मैं प्रेणिंग कोर्स के लिए जितने सारी कॉलस्टिपेशन है मैं कि मेरे पास में कोई जॉब भी नहीं थी और मुझे वज़े लिए थी मेरी मेरी घबरा है तो एंस कि मैंने मोहन शर के में कॉांटेक्ट में आया और तीन मंध की जो ट्रेण्ग है मैंने इस लिए तो मेरा मुझे वेख्चर की लौकरी भी कॉलेज में निकी मिली और मेरा जो एक पेस्बी करना मेरा एक पना तो मैं इसके लिए बहुत अपने में इतना इंप्रोव किया है तो यह हमारे सब के लिए बहुत एक इंस्परेशन है कि यह जो लोग जो वीडियो देख रहे हैं जो भी स्टैंबरिंग से सफर कर रहे हैं दे मोटिवेट हैं उनका कॉंटेंस लेवल है तो यह वीडियों के लिए बहुत ही मोटिवेशन है कि जैसे कि कैसे आपको स्टैंबरिंग का प्रोल्म था और आज प्रभू किरपा आपको कितना अच्छा बोल रहे हैं ऐसी करते रहे हैं और मैं आपसे पूछना चाहूंगा यहां पर हमें यह पते है कि साउंड हिलिंग जैसे कि साउंड थेरपी आपको शायक्षिन में देते हैं तो मैं यह व्यूज पूछना चाहता हूं कि साउंड हिलिंग जो है उसने आपकी लाइफ में क्या चेंज गेए करता है और हम लोग अनकंसस माइड में जातर के सर्व से अपने वर्थ है जो हमारे दिमाग में जो भी खरावियां बैठी गी है करता है अगर जो भी परिष्यान है इसमें राम बान का का देखिए जैसे कि साउंड हीलिंग के साथ इनके इतने भी वह देख्रेंटली डिप्रेशन था नंको इनको इमोशन हो था कि मैं भोल नहीं पाँगा जहलंके माइड़ में यह टाटा से वह चुक्छ था कि अभी मैं सबके समय अच्छे से बात नहीं कर पौंगा साउंड हिलिंग और हमारे कुछ टेक्निक इनको हमने दी और इनुन डेडिकेट फॉलोगी और फॉलोग करने के साथ बिटेविन थ्री मंद्स यह बिल्कुल यह आप देख सकते हैं कि अच्छे से बोल रहे हैं तो